Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa। Third of September 2022। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को आप चाहे आज देखें, कल देखें या आज से 10 साल बाद देखें, इस वीडियो की इंपॉर्टेंस ख़त्म नहीं होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं जो प्रिंसिपल्स डिस्कस करने वाला हूँ, जो थियरी, जो कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाला हूँ, ये लाइफ टाइम काम आएंगे दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, चाहे आप रिटेल ट्रेडर हों, छोटे ट्रेडर हों, चाहे आप दस हज़ार की कैपिटल से ट्रेड या इन्वेस्ट करते हों या फिर आप करोड़्स में ट्रेड करते हों, ये principles are going to be the bedrock, आपकी आपकी ट्रेडिंग, आपकी इन्वेस्टिंग का बेड रॉक होने वाले हैं। सब लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आता है जब कभी भी आप सुनते हैं कि what is price action, आपने कई बार सुना होगा प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करो, प्राइस एक्शन को देखो, प्राइस एक्शन को समझो। कई सारे लोग कहते हैं प्राइस एक्शन, प्राइस एक्शन के बेसिस पे मैं ट्रेड करता हूँ। What the hell is price action? Price action होता क्या है दोस्तों? प्राइस एक्शन वो तरीका है ट्रेड करने का जिसमें कोई भी इंडिकेटर आप चार्ट पे यूज़ नहीं करते। क्यों? ये बात तो बिल्कुल फैक्ट है कि इंडिकेटर्स थोड़ा सा लैग करते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिकेटर्स दो चीज़ों का यूज़ करके बनते हैं। पहली चीज़ time and the second thing is historical price. भाई सिंपल सी चीज़ है, जो चीज़ पुराने प्राइस को लेकर के बनेगी उसमें थोड़ा पुराना डेटा होगा तो थोड़ा सा वो लैग करेगा। और टाइम के फैक्टर को ध्यान में रखते हुए कितने कितने टाइम का डेटा, कितने टाइम का हिस्टोरिकल प्राइस हमको लेना है, बात समझ में आ रही है। सो ये दो कंपोनेंट्स मिल के इंडिकेटर्स का जन्म देते हैं। अब इंडिकेटर्स कई तरीके के होते हैं, कई चीज़ें बताते हैं, उसके बारे में हम लोग जानकारी नहीं लेंगे। हम लोग बात करेंगे ट्रेडिंग की, इन्वेस्टिंग की, जब आपके चार्ट पे कोई भी इंडिकेटर नहीं। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने आपके आपके सामने दोस्तों थ्योरी की बात नहीं होगी, सारी चीज़ें प्रैक्टिकल होंगी। ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट खुला हुआ है। अब दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे अगर आप देखें तो यहाँ पर एक इंडिकेटर लगा हुआ है twenty E M A, R S I लगा हुआ है, ये भी एक इंडिकेटर है, एम ए सी डी भी एक इंडिकेटर है। इन तीनों को, इन तीनों का सेपरेट वीडियो मैंने पोस्ट कर रखा है ऑलरेडी, नहीं देखा यू मस्ट वॉच, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों इन तीनों के भी, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। नहीं देखा है देखिएगा, और इसके वीडियोज़ में इस वीडियो के लास्ट में पिन भी कर दूंगा। और अगर मैं क्या करूं, अगर मैं इसको हटा दूं लाइक दिस, अगर मैं इसको हटा दूं लाइक दिस, अगर मैं इसको हटा दूं लाइक दिस, तो आपको चार्ट पे क्या दिख रहा है? आपको दिखाई पड़ रही है सिर्फ कैंडल स्टिक्स। तो दोस्तों कैंडल स्टिक्स की मदद से, कैंडल स्टिक की मदद से जब आप, कैंडल स्टिक क्या है, what is candle stick, candle stick क्या है? कैंडल स्टिक प्राइस का रिप्रेजेंटेशन है। Are you agreeing with me? मेरे से एग्री करते हैं नहीं करते हैं? तो प्राइस का रिप्रेजेंटेशन है कैंडल। तो प्राइस कैसा चल रहा है वही चीज़ वही चीज़ डिफाइन कर रही है कैंडल। तो कैंडल को कैसे स्टडी करना है उसका वीडियो पड़ चुका है दोस्तों। ये फोर वीडियोस मैंने पहले ही डाल दिए थे क्योंकि वो बेसिक्स हैं, उसके बिना काम चलने नहीं वाला।
तो अब वो चार चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी हैं। तो कैंडल स्टिक के कैंडल स्टिक के साथ जब कलेक्शन ऑफ कैंडल स्टिक बनता है तो एक बनता है, उसे बोलते हैं candle stick pattern. Candle stick pattern जिसको कि हम लोग आगे के वीडियो में कवर करेंगे। और जब कई सारे कैंडल स्टिक पैटर्न मिलते हैं तो बनता है चार्ट पैटर्न। बात समझ में आ रही है? तो बनता है चार्ट पैटर्न। बात समझ में आ रही है? तो क्या होता है कैंडल स्टिक सबसे, सबसे पहली जननी क्या है? कैंडल। कलेक्शन ऑफ कैंडल स्टिक बनाती हैं candle stick pattern, candle stick pattern. और जब कई सारी कैंडल स्टिक पैटर्न बनते हैं तो बनता है चार्ट पैटर्न। अब इनके सेपरेट वीडियोस मैं पोस्ट करूंगा दोस्तों। आज मैं जो चीज़ बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूं वो हैं दो चीज़ें। पहली चीज़ ट्रेंड analysis का, कैसे आप बिल्कुल सही स्टॉक को सही समय पर पकड़ करके एंटर करें, trend analysis. And the second one is uh, you know the stages of price action, that is accumulation distribution theory, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों अगर हो सकता है आपने ये दोनों चीज़ें पहले पढ़ रखी हों, किसी वेबिनार में सीख रखी हों, लेकिन दोस्तों वेबिनार में ये सारी चीज़ें आपको बताई नहीं गई होंगी, हो सकता है बताई भी गई हों, तो आप इसको दोबारा सीख सकते हैं। और मैं अपने कोर्सेज में ये चीज़ें बिल्कुल कवर ही नहीं करता, क्योंकि ये चीज़ें तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल बेसिक आपको आनी ही चाहिए। मैं अपने कोर्सेज में एडवांस लेवल सीख बताता हूँ, जो हो सकता है मैं आज से you know आगे इसको इस, इस चैनल में कवर करने की कोशिश करूँ। अदरवाइज़ अगर आप सीखना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इमीडिएटली डाउनलोड करें ऐप और सीखना शुरू करें। सो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ कि कैंडल स्टिक, तो what is price action? Price action मतलब कैंडल स्टिक या फिर लाइन चार्ट। अब एक्शन क्या है? एक्शन दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, प्राइस एक्शन कैसे दिखाएगा? कोई पैटर्न बनाएगा, कोई पैटर्न बनाने की कोशिश करेगा, इस तरह का पैटर्न बनाएगा, राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाएगा, तो आपको क्या पता चल रहा है कि ये स्टॉक अपने प्राइस, अपने पुराने हाइज को बिल्कुल टच करने जा रहा है। मतलब आज से छः महीने पहले जितनी स्ट्रेंथ इस स्टॉक में थी वो स्ट्रेंथ फिर से स्टॉक रीगेन कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो ये क्या दिखा रहा है? This stock is showing strength. अब जो स्टॉक स्ट्रांग है, क्या आप उसको सेल करेंगे कि बाय करेंगे? कमेंट सेक्शन में बताइए। सिंपल सी चीज़ है, आप बाय करेंगे। अगर कोई स्टॉक, कोई स्टॉक अपने 52 वीक लो, पहले 52 वीक लो को उसने 6 महीने पहले टेस्ट किया था लाइक दिस, उसके स्टॉक फिर से गया और अभी वो फिर से स्टॉक 52 वीक लो के आसपास आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो पैटर्न बना रहा है, ये जो पैटर्न बना रहा है ये वीक पैटर्न है, this is a weak pattern. तो क्या आप यहाँ स्टॉक को बाय करेंगे? बाय करेंगे एंड सेल करेंगे, लेकिन इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि ये स्टॉक कैसा है। अगर ये स्टॉक अच्छा है, ब्लू चिप क्वालिटी का है, जिसके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पर आप वैल्यू बाइंग कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से इस स्टॉक को आप बिल्कुल भी बाय नहीं करेंगे। For investing may be yes, क्योंकि ये स्टॉक अच्छा है, आज नहीं कल तो भागेगा ही भागेगा, लेकिन ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से दोस्तों इस स्टॉक को आप बाय नहीं करेंगे।
So candlestick pattern, chart pattern को हम लोग बाद में सीखेंगे। आज हम लोग सीखेंगे दोस्तों, ये सब सीखते हैं हम लोग, कुछ टूल्स होते हैं उनको भी हम लोग आगे सीखेंगे। Cycle of price action, price action की साइकिल क्या है? सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको ध्यान रखना है, स्टॉक मार्केट में जो प्राइस है, प्राइस का जो एक्शन है वो कौन कर रहा है? मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, who is doing the price action in market? ये मेरा आपके लिए क्वेश्चन है। मैं आपको दो सेकंड दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज करो और कमेंट सेक्शन में लिखो। दोस्तों आपको मजा आएगा जब आपका आंसर मेरे आंसर से मैच करेगा। तो लिखिए one two, okay, I am sure आपने आंसर लिख दिया होगा। सो दोस्तों मार्केट में प्राइस एक्शन मैं और आप नहीं कर रहे हैं, मार्केट में प्राइस एक्शन कर रहे हैं वो लोग जिनके पास प्राइस को हिलाने की ताकत है। प्राइस को हिलाने की ताकत किसके पास है? जिसके पास मनी फ्लो है, जिसके पास करोड़ों रुपए हैं, मनी फ्लो है, जो कि स्टॉक को हिला सकता है, स्टॉक को मूव कर सकता है। अब हमारे जैसे लोग जो कि दस पाँच लाख रुपए लगा करके क्या मूव करेंगे, है ना। आप लोग में से कुछ लोग होंगे जो पंद्रह बीस लाख रुपए लगा सकते होंगे, या फिर मैं हो सकता है बीस पच्चीस लाख रुपए लगा दूँ किसी स्टॉक में, अगर अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक है, अगर पेनी स्टॉक है तो उसमें बीस लाख तो मैं नहीं लगाऊंगा। तो मेरे पाँच दस पंद्रह बीस लाख लगाने से प्राइस मूव नहीं करेगा। प्राइस मूव करेगा जब उसमें पचास करोड़, सौ करोड़ इस तरह के, इस तरह का जब पैसे का इन्फ्लक्स आएगा। और ये पैसे का इन्फ्लक्स करने की जिम्मेदारी दो तीन लोगों की होती है। पहली चीज़, जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर होते हैं, बड़े इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स, वो ये काम करते हैं, जो स्टेक्स को बाय करते हैं, स्टेक्स को सेल करते हैं। नंबर टू, इंडिया के mutual fund houses, mutual fund houses को हम लोग डी आई आईज भी बोलते हैं, you know domestic institutional investors. And third one is the F I I. F I I मतलब, you know foreign institutional investor, मतलब जो लोग फॉरेन के बड़े ब्रोकरेज हाउसेज, बड़ी कंपनीज, बड़े फंड हाउसेज, बड़े हेज फंड हाउसेज, जिनके पास you know billions of dollars हैं, वो इंडिया में अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक या फिर उनको लगता है जिस स्टॉक में मूवमेंट हो सकता है, जिनके पास इनसाइडर न्यूज़ है कि इस कंपनी में कोई बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट होने वाला है आने वाले समय में, वो लोग स्टॉक में पैसे लगाते हैं। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन ये है कि स्टॉक में अगर जिस टाइम पैसे वो लगाने वाले हैं वो पता चल जाए दोस्तों तो बल्ले बल्ले है कि नहीं, है कि नहीं? यस। लेकिन दोस्तों क्या होता है, जनरली हम लोग को वो टाइम पता नहीं चल पाता है जब वो स्टॉक में पैसा लगा रहे हैं। तो दोस्तों पैसा वो लगाते हैं जब मार्केट बिल्कुल शांत है, व्हेन एब्सोल्युटली स्टॉक में कुछ नहीं हो रहा। दोस्तों सिंपल चीज़ है, अगर हल्ला गुल्ला होगा, स्टॉक भाग रहा होगा, स्टॉक भाग रहा होगा तो उसमें अगर वो पैसे लगाएंगे तो ऑलरेडी स्टॉक महंगा हो रखा है। वो स्टॉक को बाय करते हैं जब वो स्टॉक बिल्कुल शांत पड़ा हो, एकदम कंसोलिडेशन जोन में हो, जिसमें कि रिटेलर बिल्कुल उसको ध्यान भी नहीं रहेगा, क्योंकि इसको ना तो न्यूज़ चैनल कवर करेंगे, ना तो कोई यूट्यूबर बताएगा, ना तो इंस्टाग्राम में कोई बताएगा, ना ट्विटर में कोई डिस्कस करेगा, क्योंकि वो हॉट स्टॉक नहीं है। तो वो लोग स्टॉक को एक्यूमुलेट करते हैं जब स्टॉक कंसोलिडेशन फेज में होता है। नंबर टू, अब जब वो स्टॉक में अच्छी खासी पोजीशन बना चुके होते हैं, दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, वो अगर किसी स्टॉक में अगर करोड़ों की पोजीशन बनाएंगे तो वो एक दिन में नहीं बनाएंगे।
मेरी बात समझ में आ रही है? वो एक दिन में नहीं बनाएंगे, क्योंकि अगर एक दिन में बनाएंगे तो स्टॉक उसी दिन अपर सर्किट में हिट कर जाएगा। तो क्या करते हैं, धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना शुरू करते हैं, धीरे धीरे बाइंग करना शुरू करते हैं और स्टॉक धीरे ऊपर जाता है, फिर नीचे जाता है, ऊपर नीचे धीरे जाता है, दो दो एक एक दो दो परसेंट का मूवमेंट होता है, लोगों को पता ही नहीं चलता। फिर एक दिन क्या होता है कि स्टॉक में एकदम से ब्रेकआउट आता है और दोस्तों वो एकदम से ब्रेकआउट वो जानबूझ के लाते हैं जिससे कि वो स्टॉक मीडिया में, चैनल्स में, यूट्यूबर्स के बीच में, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह छा जाए। और वो समय होता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज, मतलब जिस स्टॉक को उन्होंने पहले एक्यूमुलेट किया है उसको वो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं रिटेलर्स को। चार्ट पे बताता हूँ दोस्तों, ये स्टोरी आपको चार्ट पर समझ में आएगी तो आपको मज़ा आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। और दोस्तों मैं कोई भी चीज़ बिना रियलिटी के नहीं बोलता हूँ, मैं बात करूँगा उन स्टॉक्स की जो कि मैंने अपने मेंबर्स के साथ डिस्कस किया है। तो कम्युनिटी सेक्शन में जाते हैं जहाँ पर मैं दोस्तों कम्युनिटी में मेरे सिर्फ अभी ये दो ही मेंबरशिप हैं जो कि ऑन है, one is diamond and the second one is diamond plus. तो डायमंड प्लस में मैं सारे के सारे ट्रेड डिस्कस करता हूँ, डायमंड में सिर्फ intraday cash and B T S T. तो उसमें मैंने दोस्तों एक दिन पहले दो ट्रेड्स लिए, मैंने दोनों आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा। One is G M M Pfaudler and this second one is R I I L. ठीक है, उसके पहले तो उसके पहले तो, अ, you know पुराना दिन हो गया ईरानी होल्डिंग। तो हम लोग बात करेंगे सिर्फ एक दिन पहले के स्टॉक्स की जिसमें कि हम लोगों ने B T S C trades लिए। तो मैं पहला चार्ट खोलता हूँ जी एम एम फॉडलर। अब दोस्तों जी एम एम फॉडलर में क्या हो रहा है आप देखिएगा, आपको बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगेगा कि सर आप तो कमाल बोल रहे हैं। तो दोस्तों जब कभी भी चार्ट को स्टडी करना है तो पहले उसको जूम आउट करना है, छोटा करना है, ठीक है, छोटा करना है ताकि आपको समझ में आए क्या हो रहा है। और दोस्तों अगर आपने ट्रेडिंग व्यू का मेरा ट्यूटोरियल नहीं देखा है तो Wealth SaGa चैनल पे ट्रेडिंग का ट्यूटोरियल पड़ा हुआ है, ट्रेडिंग व्यू का, उसको देखो, पूरी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो मैं कर रहा हूँ पैरेलल चैनल, तो मैं यहाँ पर पैरेलल चैनल बना रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आप देखें ये स्टॉक कितने समय से, अगर आप देखें तो तकरीबन तकरीबन अगर आप if you just, you know observe it and study it तो आप पाएंगे कि स्टॉक पिछले तकरीबन, uh, छः सात आठ महीनों से, इनफैक्ट यहाँ पर भी स्टॉक एक्यूमुलेशन जोन में था। अब आप देख पा रहे हैं ये बड़ी बड़ी कैंडल क्या है, ये बड़ी बड़ी कैंडल वॉल्यूम्स की हैं। जब, you know F I Is ने, डी I Is ने इसमें बाइंग करी, उन्होंने उस दिन बाइंग करी, मीडिया में कोई हलचल नहीं हुई। एक दो परसेंट वाले स्टॉक की मीडिया में कोई हलचल नहीं होती। <clears throat> फिर एक्यूमुलेशन हुआ, फिर एक्यूमुलेशन हुआ, फिर एक्यूमुलेशन हुआ, फिर एक्यूमुलेशन हुआ, तो इसमें कोई हलचल नहीं हो रही। स्टॉक दो, एक दो परसेंट, तीन परसेंट मूव कर रहा है, दो परसेंट में कोई, कोई उसकी इज्जत नहीं है। अब लास्ट ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों मैंने क्या बताया आप देखिए, Uh, one stock in which I find good potential is G M M Pfaudler, which can give 10 to 20% returns. और दोस्तों उस समय जो उसका जो प्राइस था वो था क्या, 1762। दोस्तों ये मैं इसलिए बताता हूँ ताकि आप उसको ट्रैक कर सकें कि, uh, उस समय प्राइस क्या था, 1762 प्राइस था। तो दोस्तों, uh, अगर आप देखें यहाँ पर, अब मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर रहा हूँ, तो 1760 ये वो रेंज है जब मैंने स्टॉक को पिक किया, जो उसका पुराना हाई था, जैसे इसने इसको ब्रॉक, नो, ब्रेक किया 1760 के प्राइस पे, 1762 के प्राइस पे मैंने इसको पिकअप किया और स्टॉक में सॉलिड मूवमेंट आया। स्टॉक ऑलमोस्ट 1840 के हाइज को लगा चुका है। और दोस्तों ये कौन सा फेज है, ये कौन सा फेज है, ये फेज है डिस्ट्रीब्यूशन फेज।
डिस्ट्रीब्यूशन फेज मतलब अब ये स्टॉक धीरे धीरे रिटेलर्स को पास किया जाएगा। इसका मतलब ये नहीं स्टॉक यहाँ से क्रैश कर जाएगा, नो, क्योंकि अभी तो जो ऑपरेटर्स हैं वो पैसा बनाएंगे। अभी तो उन्होंने भाई ये तो अब समय एक्यूमुलेशन का था, this was just the time of accumulation. अभी तो उन्होंने पैसा बनाया नहीं है। पैसा कब बनेगा? जब ये स्टॉक ऊपर भागेगा। और अभी ये स-, जो प्रमो-, जो, यू नो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं, ऑपरेटर कह लीजिए आप, जो भी कह लीजिए, वो इस स्टॉक का के प्राइस को भगाएंगे और जो जो धीरे धीरे करके यहाँ पर एंटर करता जाएगा वो लोग ट्रैप हो रहे हैं, दे आर गेटिंग ट्रैप। और जैसे ही उनको लगेगा कि हाँ स्टॉक की रीजनेबल वैल्यू आ गई है, उनके पास एल्गोरिथम होते हैं, उनके पास कैलकुलेट करने के काफ़ी सारे टूल्स होते हैं कि स्टॉक की फेयर वैल्यू क्या है based on its forward PE. Forward PE मतलब फ्यूचर में आने वाली अर्निंग के हिसाब से इस स्टॉक की रीजनेबल वैल्यूएशन क्या है, वो सब उन्होंने गण-, गुण-, गणित करके रखी होती है। जैसे स्टॉक से सपोज उसकी फॉरवर्ड पी आ रही है 2200, तो वो फॉर 2200 पे इसमें प्रॉफिट को बुक कर देंगे और एकदम से स्टॉक में गिरावट आएगी। बात समझ में आई? तो ये चीज़ पकड़ना, ये चीज़ पकड़ना बहुत ज़रूरी है। और हमने कब एंटर किया है? 1762 के प्राइस पे, और अभी ये स्टॉक का प्राइस ऊपर जाएगा, this stock will go up, और हम लोग, अ, यू नो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के साथ पैसा बनाएंगे। अब दिक्कत क्या है, अगर आप स्टॉक को 2200 2100 पे पढ़ रहे हैं, प-, यू नो, पकड़ रहे हैं तो फिर गलत काम है। अब दोस्तों हम लोग समझते हैं third phase. Third phase is retracement. अब क्या होता है इसमें, कुछ ना कुछ लोग, जैसे कि अभी यू नो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनको तो मालूम है इस स्टॉक की वैल्यूएशन है 2200 रुपये, 2200 इस स्टॉक की फेयर वैल्यू है। लेकिन वो स्टॉक में प्रॉफिट को यहाँ बुक नहीं करेंगे, यहाँ पर बुक नहीं करेंगे यू नो 1900 2000 पे, जबकि उनको प्रॉफिट हो रहा होगा। वो प्रॉफिट को बुक करेंगे 2200 के आसपास। लेकिन कुछ इन्वेस्टर्स हैं, कुछ ट्रेडर्स हैं जिन्होंने स्टॉक को 1300 पे बाय कर रखा है, 1400 पे बाय कर रखा है, 1500 पे बाय कर रखा है, बाय लक बाय चांस कुछ भी कह लें, या वैल्यू बाइंग कर रखी है। वो लोग स्टॉक में जैसे उनको मिलेगा 10% वो यहाँ से प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। तो स्टॉक रिट्रेस करता है। So first phase is accumulation phase, ये जो कंसोलिडेशन की फेज है, this is phase number 1। Second phase is this breakout phase, जिसको कि मैं पकड़ता हूँ, मैं अपने मैं पकड़ता हूँ, मैं इसको कैसे पकड़ता हूँ ये अपने में, अ, आपको सीखना पड़ेगा, you will have to learn. उसके लिए दोस्तों मैंने आपको बता रखा है कि link is in the description. अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सर ये स्टॉक मुझे बता दीजिए, तो उसके लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साइनअप करें और आप हमारी, अ, लाइफ टाइम मेंबर बन सकते हैं, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन। तो, अ, यहाँ पर स्टॉक को मैंने बाय किया। अब ये स्टॉक ऊपर बढ़ेगा, ऊपर बढ़ेगा, ऊपर बढ़ेगा, तो आप, हमारा क्या काम है? हमारा काम है हम लोग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के साथ पैसे बनाएं। कितने बनाएं? हमारा एम रहता है 10%। मतलब अगर हमने स्टॉक में 1762 पे एंटर किया है तो हमें 200 रुपये के आसपास मिल जाए, मतलब 2000 के आसपास हम लोग प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। ना हमें ऊपर का 10% चाहिए, ना हमें नीचे का दस परसेंट चाहिए, हमें ये दस परसेंट चाहिए जो कि हमें बुक करना है। बात समझ में आ गई? As a trader, as a trader. अब क्या है, थर्ड जो फेज़ है वो है रिट्रेसमेंट। तो जिन लोगों ने यहाँ पर एक्यूमुलेट नहीं कर पाया, जिन लोगों ने ब्रेकआउट के समय एक्यूमुलेट कर पाया, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग यहाँ पे आते ही एक्यूमुलेट करते हैं, क्योंकि जैसे स्टॉक में ब्रेकआउट आएगा स्टॉक न्यूज़ में आ जाएगा और न्यूज़ में आने के बाद you know थोड़ा सा यहाँ पर बाइंग करने का मौका मिलेगा रिटेलर्स को। और ये लास्ट चांस है, this is the last chance of buying. इसके बाद अगर आप बाय कर रहे हैं, अगर स्टॉक ने फिर से ब्रेकआउट दे दिया, आप मूव शुरू कर दिया जो कि वो देगा, और वो उसका होगा फाइनल मूव, और ये होगा मेजर मूव आएगा फाइनल, और वो लास्ट फेज होगा। और जो जो लोग उस लास्ट फेज में बाइंग करेंगे वो लोग ट्रैप होंगे, दो they will be trapped. क्योंकि अगर आपने यहाँ बाय नहीं किया है, अगर आपने ब्रेकआउट के समय बाय नहीं किया और आपने रिट्रेसमेंट के थर्ड फेज में बाय नहीं किया, तो अगर आप यहाँ बाय कर रहे हैं दो हज़ार इक्कीस सौ, तो यहाँ से स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आएगी बड़े वाली। तो ये होता है लास्ट फेज। तो चार फेज आपको क्लियर हो गए प्राइस एक्शन के, that is consolidation जिसको बोलते हैं accumulation phase, second one is breakout phase, third one is retracement phase and the fourth one is major move which is the last phase. तो दोस्तों I hope आपको ये चीज़ तो क्लियर हो ही गई होगी, I am pretty confident about it. और फाइन, uh, तो ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ दोस्तों जो कि मुझे आपके साथ एक्सप्लेन करनी थी वो था ट्रेंड analysis. अब दोस्तों ट्रेंड क्या होता है, ट्रेंड के लिए दोस्तों मैं आपको निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे लेके चलता हूँ। और ये तो था दोस्तों आपको एक फेज़ बताना, एक तरीका कि कैसे आपको किस स्टॉक में बाइंग करनी है, कैसे you know operators आपके साथ you know price के साथ एक्शन करते हैं और सही समय पर एंटर करते हैं, और कैसे आप सही समय पर एंटर करें with the help of price action, और कैसे अवॉइड भी करें। Okay, the second one, the second thing which I want to uh, you know, discuss with you is the trend analysis. अब दोस्तों ट्रेंड analysis के बारे में आप लोग जानते होंगे कि ट्रेंड कैसा, कितने प्रकार का होता है। तो ट्रेंड दोस्तों तीन प्रकार का होता है, सिंपल सी चीज़ है, up trend, up trend, down trend. इसको थोड़ा थोड़ा साफ साफ लिखता हूँ तो जाके आपको सारी चीज़ें अच्छी समझ में आए। ट्रेंड, ट्रेंड तीन तरह का होता है, up trend, down trend and sideways trend. Sideways trend. Up trend क्या है दोस्तों, जब स्टॉक इस तरह से मूव कर रहा है, बात समझ आई। डाउन ट्रेंड क्या है, जब स्टॉक ऐसे मूव कर रहा है, ओके। एंड साइडवेज ट्रेंड क्या है, जब स्टॉक ऊपर जा रहा है, नीचे आ रहा है, फिर ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे हो जा रहा है, फिर ऐसे हो जा रहा है, जैसा कि जैसा कि जैसा कि जीमे पॉडलर में हो रहा था, तो वो स्टॉक साइडवेज ट्रेंड में था। तो जब स्टॉक अप ट्रेंड में है तो उसमें क्या आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी होती है कि स्टॉक में जो हाइज बन रहे होते हैं, अगला जो हाई बनेगा वो पिछले वाले हाई से पिछले वाले हाई से हमेशा ऊपर होगा। बात समझ में आई। डाउन ट्रेंड में जो हाई होगा, नेक्स्ट हाई, वो पिछले वाले हाई से नीचे होगा। अगला जो हाई बन रहा है पिछले वाले हाई से नीचे। सेम लो के साथ में जो पिछला लो था जो नेक्स्ट लो आ रहा है वो पिछले वाले से हाई है, हायर लो। तो हायर लो बन रहा है, अगला जो लो बन रहा है वो भी पिछले वाले लो से हायर लो बन रहा है और यहाँ पर हायर हाई बन रहे हैं। बात समझ में आई? तो हाइज भी हायर बन रहे हैं, लो भी हायर बन रहे हैं, तो इसको बोलते हैं अप ट्रेंड। जहाँ पर जो हाइज हैं वो लोअर हाइज बन रहे हैं और जो लो बन रहा है वो भी लोअर बन रहा है, इसको बोलते हैं लोअर लोज। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई। तो स्टॉक को डाउन ट्रेंड में कहते हैं। Side trend, side ways trend दोस्तों, जब हायर हाई बना उसके बाद लो बन गया तो ऐसा लगा डाउन ट्रेंड है, तो अगला भी एक बार कंफर्म होने के लिए हमको एक लो चाहिए ना, लेकिन अगला वाला हाई बन गया, फिर उसके बाद लो बन गया। अब ये लो भी नहीं है, हाई भी नहीं है, तो इसको क्या बोलेंगे? साइडवेज ट्रेंड। तो दोस्तों जो भी स्टॉक, अगर आप ट्रेडर हैं, if you are a trader, तो फिर आपको साइडवेज ट्रेंड में कभी भी नहीं घुसना है। बात समझ में आ गई? साइडवेज ट्रेंड में खस जाएंगे तो आप हो सकता है छः महीने आठ महीने आपको स्टॉक को होल्ड करना पड़ जाए, आपकी पेशेंस ब्रेक हो जाएगी और आप हो सकता है लॉस में निकल जाए। तो इसको साइड में करो, इसको हटाओ। अब दोस्तों पैसा कब बनता है? पैसा बनता है जब आप ट्रेंड रिवर्सल में पार्टिसिपेट करते हैं। मतलब जब ट्रेंड रिवर्स कर रहा हो, रिवर्स करने वाला हो, तब आप एंटर करें, तब बनेगा मोटा पैसा। मतलब क्या है, इसको समझाता हूँ। ये चल रहा है लोअर लोज, आपको पता है दोस्तों, ये लो बन रहा है, लो बन रहा है, हाई, हाई भी पिछले वाले से लो बन रहा है, तो हायर लोअर हाइज बन रहे हैं, लोअर हाइज बन रहे हैं, और लोज भी लोअर बन रहे हैं, लोअर लोज बन रहे हैं। अब दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, आपका क्वेश्चन होगा कि सर ये कैसे पता है कि पता करें कि सर ट्रेंड रिवर्स हो गया है, कैसे पता करें सर कि ये बिल्कुल अब यहाँ से रिवर्सल आ गया स्टॉक में, कैसे पता करें? बहुत सिंपल तरीका है, वेरी वेरी सिंपल analysis. दोस्तों ये बिल्कुल बेसिक्स हैं, इसलिए मैं अपने कोर्सेज में इनको कवर नहीं करता हूँ, लेकिन ये मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि जो भी मेरा कोई कोर्स ले तो मैं इसे कहूँ कम से कम Wealth SaGa WSG Trading channel के सारे वीडियोस पहले देख लो, फिर कोर्स लो। और वैसे वैसे Wealth SaGa में मैंने ये वीडियोस ऑलरेडी डाल रखे हैं किसी न किसी फॉर्म में, लेकिन यहाँ पर मैं सारे के सारे ट्रेडिंग, ट्रेडिंग के जो वीडियोस हैं उनको इकट्ठा कर देना चाहता हूँ ताकि सिर्फ ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव की जो लर्निंग किसी को लेनी है तो वो WSG Trading Channel उसके लिए एक वन स्टॉप सोल्यूशन होना चाहिए। एनीवे, सो, uh, हम लोग कहाँ थे? हम लोग थे यहाँ पर। तो, uh, हाँ, तो ये चीज़ समझ में आ गई आपको, यहाँ पर लोअर, लोअर लोज बन रहे हैं, लोअर हाइज बन रहे हैं। अब दोस्तों अगर स्टॉक का प्राइस रिवर्स करता है और उसके बाद ऐसे जा करके फिर लो बनाता है, तो ये पहला साइन है, this is the first sign कि स्टॉक का जो हाई था, अब ये हाई है और ये हाई बना है नया, तो ये हायर हाई बना है कि नहीं बना है, बात मान रहे हैं कि नहीं आप मान रहे हैं? तो ये स्टॉक का ट्रेंड रिवर्स हो गया है, स्टॉक का ट्रेंड रिवर्स हो गया। और कहीं अगर ये स्टॉक का जो लो है वो पिछले वाले लो के नीचे नहीं बनता है, मतलब एक ऑप्शन तो ये भी हो सकता है ना, स्टॉक ऐसे गिरे और फिर ऐसे ऊपर चला जाए, तो ये जो लो बना वो पिछले वाले लो के नीचे है, तो that means down trend confirm है।
लेकिन अगर वहीं पर, अगर वहीं पर क्या होता है, अगर वहीं पर हाई, हाई भी पिछले वाला हाई से ऊपर हो जाता है और जो लो है वो भी पिछली बार से ऊपर हो जाता है, वन एंड टू, ये ही कंफर्मेशन चाहिए दोस्तों। और स्टॉक का प्राइस जैसे ऊपर जाने लगे तो आप समझ लीजिए ट्रेंड रिवर्स हो गया है, बॉटम बन गया है, bottom has been formed. I hope you, you are with me. I hope आपको मेरी सारी चीज़ें समझ में आ रही है। अगर आ रही हैं तो लिखिए येस कमेंट सेक्शन में, सर मज़ा आ गया, सर यू नो मज़ा आ गया। अब दोस्तों यही चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ स्टॉक या फिर निफ्टी के बेसिस में। दोस्तों देखिए निफ्टी में ये देखिए आपको दिखाई पड़ रहा है हाइज लो बन रहे हैं, हाइज लो बन रहे हैं, हाइज भी लो बन रहे हैं और लोज भी लो बन रहे हैं, बन रहे नहीं बन रहे हैं। पहली बार क्या हुआ, जब पहली बार ट्रेंड रिवर्सल का साइन कहाँ पर आया, जब इसने, अगर आप इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखेंगे या फिर इसको आप लाइन चार्ट में कर देंगे तो आपको सारी चीज़ें और अच्छे समझ में आएंगी, लाइन चार्ट। तो अगर आप देखें दोस्तों तो यहाँ पर इसने ये तो ये लो बन रहे हैं, ये हाई बन रहे हैं, हाई लो, और उसके पहली बार इसने जो हाई बनाया वो इसने पिछले वाले हाई से ऊपर था। ये एग्जैक्टली 16,800 वो लेवल था जहाँ पर ट्रेंड रिवर्स हो गया था, जहाँ पर आपको एंटर करना चाहिए था, आपको अपने लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक बाय करने चाहिए थे और व्हाट नॉट, आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म पोजीशन क्रिएट करनी ही करनी थी। अब मैक्सिमम क्या हो सकता है, वर्स्ट क्या हो सकता है, वही सेम प्राइस एक्शन की साइकिल, स्टॉक ये निफ्टी थोड़ा सा रिट्रेस कर सकता है, 16,800 के लेवल पे आ सकता है और 16,800 के लेवल के बाद में एक मेजर मूव दिखाएगा। सो अगर तो भाई सिंपल चीज़ है, अगर आपने पहली चीज़ तो यहाँ बाय करनी चाहिए थी तो मज़े ही मज़े आते। अगर आप मिस कर गए हैं तो उसके बाद अभी जो रिट्रेसमेंट होगा इसको मिस मत करिएगा, डू नॉट मिस. तो अगर आप इन्वेस्टर हैं तो भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, फ्रेंड्स के साथ पक्का शेयर करिएगा। अगर आप ट्रेडर हैं तो फिर तो आप बिल्कुल इसको गांठ बांध लीजिए, इसको कम से कम 4-6 बार देखिएगा, क्योंकि जो चीज़ मैं बोलता हूँ जब आप वीडियो देखेंगे 2-3 बार आपको हर बार एक नई चीज़ सुनाई पड़ेगी, नई चीज़ समझ में आएगी, अगर गजब यार सर ने क्या बताया है, आर यू गेटिंग। अब इसको क्या करो, इसको बैक टेस्ट करो, जो मैंने आपको बताया है इसको कई सारे स्टॉक्स में you know, uh, you know back test करो, आपको लगेगा कि जो मैं आपको बता रहा हूँ ये 110% काम करता है, 110% दोस्तों my journey has been pretty long, काफ़ी समय हो गया है मुझे, अब, आ, मुझे लगता नहीं है कि मुझे अब उसको, उसको बार बार बताने की ज़रूरत है, लेकिन अब इतना मैं बता सकता हूँ कि इसको आप यूज़ करेंगे यू विल नेवर फॉल्टर। तो ये price action trading का पहला पार्ट था, पार्ट 1। अगर आप चाहते हैं कि पार्ट 2 बने तो इस वीडियो को लाइक करें, एटलीस्ट 10,000 लाइक्स होने चाहिए, 10,000 लाइक्स, 10,000 व्यूज़ नहीं, 10,000 लाइक्स, तो आपका हर एक लाइक मैटर करेगा। तो पार्ट 2 बनाएंगे नेक्स्ट, और वीडियो पसंद आया है अपने फ्रेंड्स के साथ पक्का शेयर करिएगा। Do not forget to like and no of course channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so very much, bye bye for now.